देखो हमने आपको प्रेजेंट प्रेजेंट इंडेफिनिट पढ़ा दिया है ठीक है ना प्रेजेंट इंडेफिनिट आपको पढ़ाया है इसकी जो वाग के पहचान है ता है ते है यह हमने आपको बताया है इसकी जो helping verb होती है वो हमने आपको बताया कि do or does लगती है बिल्कुल पता है आपको do किसके साथ में लगता है, does किसके साथ में लगता है ये भी हमने बताया आपको verb की first form लगती है ये भी हमने आपको बताया, सब कुछ ये आपको पता है बस आज exercise करना है, क्या करना है, example के मात्यम से हमको समझना है कि हम कैसे हिंदी को English में translate करेंगे, ठीक है ना, तो देखो, सबसे पहले हम लिखते हैं कि मैं पढ़ता हूं, पहला sentence, हमने यह बताया है कि he, see, it, name है ना, इन सब के साथ में, यह जो की singular है, इन सब के साथ में, क्या लगता है simple sentence में, yes और yes लगता है, I, we, you, they, इन सब के साथ में, यह जो की plural है इन सब के साथ में, yes और yes नहीं लगता है, सामने लिख दिया, याद रहेगा, ठीक है he मतलब होता है, why, c मतलब होता है, why, जब किसी लड़की की बात करेंगी, ठीक है ना it मतलब यह होता है, और name का मतलब किसी का भी नाम होगा I का मतलब होता है, मैं, we का मतलब होता है, हम, और you का मतलब होता है, तुम, और they का मतलब होता है, way ये सारी चीजे इसमें फोकस करोगे तो बढ़िया समझ में आयागा अगर ध्यान नहीं दोगे तो फिर वही बैठे रहोगे इसे ठीक है ये सारी चीजे मैंने बता दी ठीक है ना अब हमने एक सूत्र भी बताया था सबसे पहले आपको जब कोई भी हिंदी दिखेगी तो जब इंगलिस ट्रांसलेट करेंगे तो क्या लगाएंगी तो सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लगाना है मैंने सब्जेक्ट आपको बताया है एक बार और बता दूँगा subject plus verb का first form verb लगेगी subject के बाद क्या लगेगा verb का first form plus yes और yes अगर singular है तो yes और yes लगाओगे अगर subject जो है plural का है तो yes और yes नहीं लगाओगे plus फिर बाद में object लगाओगे ठीक है जैसे मैं पढ़ता हूँ तो क्या लगाएंगी सबसे पहले subject इसमें क्या कौन काम कर रहा है मैं तो ये हमने I लगा दिया फिर क्या लगाना है बर्ब का first form क्या काम हो रहा है पढ़ने का तो R, E, A, D yes और yes लगेगा क्या इसमें तो हम देखेंगे I तो I के साथ में S और yes नहीं लगता है तो नहीं लगाएंगे इसके साथ object नहीं है तो नहीं लगाएंगे I read मैं पढ़ता हूँ साथ S की singular है तो उसमें जब last meaning लिखेंगे तो उसमें S लगाएंगे जी बताते हैं देखें जैसे आप पूछ रहे हैं does है ना और do वो निगेटिव और इंट्रोगेटिव में है simple का सूत्र केवल इतना है कि आपको subject लगाना है verb का first form लगाना है S और yes लगाना है plus object लगाना है और कुछ भी नहीं लगाना है simple sentence है ठीक है समझ में आया अभी simple sentence में कितना ध्यान रखना है subject और बर्ब और S और yes plus object बिल्कुल वह है लिखता है लड़का है कोई है ना वह है लिखता है ध्यान दो इसमें वह है लिखता है singular का है है singular S और yes लगेगा लगेगा तो क्या हो जाएगा he W R I T E right और yes लगा देंगे क्योंकि singular है याद रखो इसको छोटे छोटे समझा रहा हूँ अभी ध्यान दोगे तो सब बनेगा silent ठीक है ना वह है लिखती है वह है लिखती है तो लड़की है तो C मतलब वह है तो क्या हो जाएगा S H E C S और E S लगेगा क्योंकि singular है लिखना W R I T E और S लगा दिया तो C writes अब देखो अब इसको बढ़ाते हैं थोड़ा सा हुआ है हिंदी लिखती है तो क्या हो जाएगा लड़की है तो C लगा देंगे singular है हमने को याद है C लगा दिया subject लग गया है सबसे पहले अब क्या लगेगा बर्ब का first form क्या हो रहा इसमें काम लिखने का काम तो W R I T E और S और E S लगेगा किना लगेगा क्या लगेगा Yes लगेगा क्योंकि singular है और S और E S में क्या last वाला word ही है तो यह से बिलकुल C writes अब क्या लगाना है object object क्या है इसमें क्या लिखती है Hindi तो यह हमने लगा दिया Hindi दूसरा देखो वह है बनाता है वह है बनाता है तो singular है ना है singular तो क्या लगाएंगे ही फिर बनाना तो make ही मेक वह बनाता है यस और यस लगेगा कि न लगेगा क्योंकि singular है तो यस लगा दिया he makes अब हमने कहा कि वह मिठाई बनाता है तो क्या हो जाएगा he लगा दिया singular है फिर क्या करता है subject लग गया फिर क्या लगाएंगे क्या काम हो रहा है इसमें फिर क्या लगेगा यस और यस में क्या लगेगा एस लग जाएगा